आप देख रहे हैं Tez khabar 24 और जारी है खबरों का सिलसिला। विभिन्न मांगों को लेकर प्रदेश व्यापी हड़ताल कर रहे वेटनरी छात्रों का आंदोलन दिन ब दिन उग्र होता जा रहा है। अनिश्चितकालीन हड़ताल पर गए यह छात्र अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं, लेकिन प्रशासन ने अब तक इनकी कोई सुध नहीं ली है। प्रशासन द्वारा आंदोलन की अनदेखी करने के बाद छात्र अब उग्र होकर सड़कों पर उतरने को मजबूर है। शुक्रवार को जहां रीवा में वेटनरी कॉलेज के हजारों की तादाद में एकत्रित हुए छात्र रैली निकालकर अपनी 5 सूत्री मांगों का ज्ञापन सौंपा है, तो वहीं जबलपुर के छात्रों ने भूख हड़ताल शुरू कर दी है और जुलूस निकालकर जूतों में पालिश कर अपना विरोध जताया है। कि शुक्रवार को रीवा के वेटनरी कॉलेज के छात्रों ने शहर से एक रैली निकालते हुए कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचे, जहां उन्होंने कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। वेटनरी छात्रों की मांग है कि प्रदेश में पशु चिकित्सकों के शासकीय पदों की संख्या बढ़ाई जाए, जिससे बेरोजगार पशु चिकित्सकों को नौकरी मिल सके। निजी वेटनरी कॉलेज खोलने पर रोक लगाई जाए और दिए जाने वाले मानदेय को बढ़ाया जाए।
हम सभी पशु चिकित्सालय के छात्र जो हैं पिछले 5 दिनों से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और हमारी सिर्फ 4 मांगे हैं। पहली ये कि हमारी पशु चिकित्सकों की जो सीटें हैं हमारे प्रदेश में वो 1671 से बढ़ाकर 7000 कर दी जाएं और उन्हें नियमित किया जाए और उन्हें लोक सेवा आयोग की परीक्षा के ज़रिए निकाला जाए। दूसरी हमारी मांग ये है कि प्राइवेटाइजेशन सरकार हमारी फील्ड का करना चाहती है, उसे बंद किया जाए, क्योंकि सरकार का ये कहना है कि ICR के हिसाब से 5000 पशुओं पे एक पशु चिकित्सक होना चाहिए, परंतु हमारे प्रदेश में फ़िलहाल में 18,000 से भी अधिक पशुओं पे सिर्फ एक पशु चिकित्सक है और इसकी पूर्ति के लिए सरकार को 26 साल लगेंगे। पर सच्चाई ये है कि हमारी सरकार के पास वैकेंसी ही नहीं है, तो वो रोज़गार किस हिसाब से देंगी? वो शिक्षा तो दे देंगी पर हमें रोज़गार नहीं दे पाएंगी। तीसरी हमारी मांग ये है कि जो हमारे इंटर्नशिप के स्टूडेंट हैं उनको लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा में बैठने दिया जाए, क्योंकि वैसे ही 5 साल में एक बार वैकेंसियाँ निकल रही हैं। अगर हमारे छात्र एलिजिबल ही नहीं होंगे तो उन्हें रोज़गार कैसे मिलेगा? चौथी हमारी मांग ये है कि जो यूजी के स्टूडेंट हैं, जो 8 से 10 घंटे ओपीडी में काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं, उनका मानदेय 20,000 किया जाए, जो बाकी सभी प्रदेशों में बहुत कम है। तथा हमारी जो पीजी के स्टूडेंट हैं उन्हें कोई मानदेय नहीं मिलता, उन्हें भी मानदेय दिया जाए कम से कम 20,000, जो बाकी सभी प्रदेशों में दिया जाता है। क्योंकि हम सब 5 साल पढ़ाई करने के बाद इस उम्मीद में रहते हैं कि कम से कम 3 साल में हमें कोई रोज़गार मिल सके। हमारा भविष्य सिर्फ यही नहीं होना चाहिए कि हम भविष्य में स्टेथोस्कोप लगा के चाय बेचें। धन्यवाद।
बता दें कि वेटनरी छात्र इन मांगों को लेकर बीते 6 दिनों से हड़ताल कर रहे हैं। यह हड़ताल रीवा सहित जबलपुर और महू के वेटनरी कॉलेज में चल रही है, जिसकी वजह से पढ़ाई नहीं हो पा रही है और इस हालात में पशु चिकित्सकों के शामिल होने से वेटनरी अस्पतालों में पशुओं का इलाज भी नहीं हो पा रहा है। छात्रों का कहना है कि राज्य शासन उनकी मांगों को लेकर गंभीर नहीं है, इस वजह से उन्हें हड़ताल करना पड़ रहा है और अगर शासन नहीं माना तो आंदोलन और भी उग्र होगा।
हम पिछले 6 दिनों से यहाँ पर हड़ताल में बैठे हैं। कल से हमारी भूख हड़ताल भी चालू है, किंतु सरकार का कोई भी प्रतिनिधि हमसे मिलने अभी तक नहीं आया है। हमारे छात्रों की स्थिति दिन ब दिन खराब होती जा रही है। हमारी 4 पक्षीय मांगे हैं। हमारी पहली मांग यह है कि मध्य प्रदेश में जो पशु चिकित्सकों की संख्या है वो 1671 से बढ़ाकर 7000 कर दी जाए, क्योंकि मध्य प्रदेश की कुल पशु इकाई 4 करोड़ है और प्रति 5000 पशुओं में एक पशु चिकित्सक अनिवार्य है, अर्थात कुल 7266 पशु चिकित्सकों की आवश्यकता है। तो हमारी मांग यह है कि पशु चिकित्सकों के पदों को बढ़ाया जाए और नियमित रूप से उनकी भर्ती की जाए। सरकार का कहना है कि पशु चिकित्सकों की कमी है, इसलिए उसने निजी वेटरनरी कॉलेज खुलने का प्रावधान पारित किया है, किंतु प्रदेश में अभी 1200 पशु चिकित्सक बेरोजगार घूम रहे हैं और प्रति वर्ष करीब 250 पशु चिकित्सक आते हैं। तो हमारी मांग यह है कि जो निजी वेटनरी कॉलेज खुलने का प्रावधान पारित हुआ है उसे निरस्त किया जाए। हमारी तीसरी मांग यह है कि हमारे यहाँ के यूजी और पीजी स्टूडेंट्स 7 से 8 घंटे काम करते हैं और इमरजेंसीज़ में अपनी सेवाएं देते हैं और उनका स्टाइफेंड बहुत ही कम है, तो उनका स्टाइफेंड बढ़ाया जाए और आगामी लोक सेवा आयोग के जो परीक्षा है उसमें इंटर्नशिप के छात्रों को शामिल किया जाए। और यदि हमारी मांगें पूरी नहीं होती हैं तो हमारी हड़ताल अनिश्चितकालीन चलेगी और हम अहिंसा के पथ को छोड़कर हिंसा के पथ को अब फॉलो करेंगे।